इस वीडियो में हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस और लॉगरिथमिक फंक्शंस के डेरिवेटिव्स देखेंगे कि क्या होते हैं। कुछ बुनियादी जो हमारे फंक्शंस हैं उनके डेरिवेटिव्स हम देखेंगे। डेरिवेटिव्स हम जानते हैं कि किसी भी फंक्शन का जो स्लोप ऑफ द टेंजेंट है वो डेरिवेटिव कहलाता है। सो, सबसे पहला हमारा फंक्शन साइन फंक्शन। अगर साइन ऑफ एक्स हम कंसिडर करें अपने फंक्शन को तो इसका डेरिवेटिव बराबर होता है कॉस ऑफ एक्स के। फ़िलहाल इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ जो डेरिवेटिव्स हैं उनके ऊपर हम नज़र डालेंगे और उनको जहन नशीन एक तरह से करने की कोशिश करेंगे। ये बड़े बुनियादी से डेरिवेटिव्स हैं, कुछ बुनियादी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के। इनको किस तरह अखज़ किया जाता है, ये इनका माखज़ क्या है, फ़िलहाल इस वीडियो में हम उसकी बात नहीं करेंगे। अगर आपको उसमें दिलचस्पी है तो आप हमारे दोस्त कुमैल की वीडियोस देख सकते हैं पोस्ट सेकेंडरी मैथ्स की, जिसमें यकीनन इनके जो डेरिवेशंस हैं या जो इनके माखज़ हैं वो मौजूद होंगे। दूसरा हमारा फंक्शन है cos of x. So cos of x का जो डेरिवेटिव है वो बराबर होगा माइनस साइन ऑफ एक्स के। टैन ऑफ एक्स, तीसरा हमारा फंक्शन, टैन ऑफ एक्स का डेरिवेटिव बराबर होगा एक बटा कॉस स्क्वायर एक्स, या हम जानते हैं ये बराबर होता है सीकेंट स्क्वायर एक्स या सेक्स स्क्वायर एक्स भी हम इसको कह सकते हैं। फिर हमारा जो नेचुरल लॉगरिथम है जिसको हम एल एन से जाहिर करते हैं, हम जानते हैं ये एल एन ऑफ एक्स का डेरिवेटिव बराबर होगा एक बटा एक्स के, या दूसरी शक्ल में अगर इसे हम लिखना चाहें तो ये बराबर होगा एक्स की ताकत मनफी एक के। अब जो डेरिवेटिव हम देखने जा रहे हैं ये ये रियाजी के अंदर, मैथमेटिक्स के अंदर जो चंद अनोखी चीज़ें हैं, जो अनोखी यूनिक चीज़ें हैं, उनमें से एक है e, Euler's number e to the power x का डेरिवेटिव बराबर होता है e to the power x के ही, यानी कि इस फंक्शन का जो स्लोप ऑफ द टेंजेंट है वो तमाम वैल्यूज़ पे इस फंक्शन ही के बराबर होता है। अब ये एक अजीब व गरीब बात है, ये कैसे है, इसको अगर हम ग्राफ पे देखना चाहें यहाँ पर तो ये हम देख सकते हैं यहाँ ये एक्स वाई प्लेन के ऊपर e to the power x का ग्राफ एक बना हुआ है, इसको हम कह सकते हैं एक रफ सा ग्राफ है। लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें जहाँ ये फंक्शन इंटरसेक्ट कर रहा है इस नुक्ते पर, तो यहाँ पर इसकी जो स्लोप ऑफ द टेंजेंट है वो भी इसी फंक्शन के बराबर है या होगी, इसको अगर हम कंप्यूट करना चाहें। इसी तरह से यहाँ पर भी अगर इस नुक्ते पर हम देखना चाहें, ये कहीं यहाँ आकर अगर इंटरसेक्ट कर रहा है, फ़र्ज़ करें कि ये यहाँ पर वन की वैल्यू है, एक्स यहाँ पर एक्स वन के बराबर है, तो हमारा जो y बराबर हो जाएगा ये e हो जाएगा हमारा x, अगर x की कदर वन है तो y हमारा ये भी e के बराबर होगा। और जो इसकी स्लोप ऑफ द टेंजेंट है, इसको मैं थोड़ा सा अगर साफ करके बनाऊं तो ये इतना साफ नहीं बना है, लेकिन आप बात समझ रहे हैं कि जो स्लोप ऑफ द टेंजेंट है उसकी कदर भी इसी फंक्शन के बराबर ही होगी।